Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, मैं physical education की चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट MCQs का प्रैक्टिस करा रही हूँ, जिसमें से चैप्टर चल रहा है Anatomy and Physiology यानी शरीर रचना विज्ञान क्रिया विज्ञान, जिसमें से यह दोस्तों ग्यारहवां पार्ट है एंड इसका टॉपिक चल रहा है ग्रंथियां, जिसमें से अंतःस्रावी ग्रंथियां, बाह्य स्रावी ग्रंथियां, मिश्रित ग्रंथियां से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं। तो दोस्तों, यदि आप physical education के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है, वो भी बिल्कुल फ्री में दोस्तों। एंड हंड्रेड से ज़्यादा वीडियो प्रीवियस ईयर MCQs क्वेश्चन पर बनाए गए हैं। तो चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। दोस्तों, क्वेश्चन है कि मादा जनन हार्मोन्स कौन सा है? दोस्तों, मादा जनन हार्मोन्स एस्ट्रोजन, रिलैक्सिन, इन तीनों हार्मोन्स हैं, तो उपयुक्त सभी यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट है नर जनन हार्मोन है कौन है दोस्तों? इसमें एड्रेनलिन, प्रोजेस्टेरोन, एस्ट्रोजन, टेस्टोस्टेरोन, तो इसमें टेस्टोस्टेरोन नर हार्मोन्स है। नेक्स्ट है लड़ो उड़ो हार्मोन कौन सा हार्मोन कहलाता है? तो लड़ो उड़ो हार्मोन दोस्तों एड्रेनलिन हार्मोन होता है, जो एड्रिनल ग्रंथि से निकलता है। यह हमारे अचानक होने वाली परिस्थितियों से, संकटकालीन स्थितियों से हमें सचेत करता है, इसलिए इसको लड़ो उड़ो हार्मोन्स कहते हैं, यानी फाइट एंड फ्ले हार्मोन भी कहते हैं। यह हमें संकटकालीन परिस्थितियों का सामना करने के लिए तैयार करता है, जैसे कि क्रोध आने पर, डर लगने पर, घुटन होने पर, घबराहट होने पर, भूख लगने पर यह बढ़ जाता है और जिसके कारण रक्तदाब भी बढ़ जाता है, परंतु अंतरांगों की क्रियाविधि धीमी हो जाती है। नेक्स्ट है हमारे शरीर का रक्त रक्तचाप कौन सी ग्रंथि करती है नियंत्रित? तो यह एड्रिनल ग्रंथि करती है। नेक्स्ट हमारे त्वचा को रंग देने वाला वर्णक कौन है? जैसा कि हमारे त्वचा को रंग देने वाला वर्णक है मेलानिन। नेक्स्ट है शरीर में कौन, शरीर में पाई जाने वाली कौन सी ग्रंथि वाहिनी विहीन है, यानी कि नलिका विहीन है? तो कौन सी ग्रंथि होती है? अंतःस्रावी ग्रंथि होती है, जो नलिका विहीन होती है, जो हार्मोन्स स्रावित करती है, जो अपने हार्मोन्स को सीधे रक्त में छोड़ती है, जैसे कि PiyushGranthi, थायराइड ग्रंथि, पैराथायराइड ग्रंथि, एड्रिनल ग्रंथि, थाइमस ग्रंथि, ये सभी क्या है? अंतःस्रावी ग्रंथि है। नेक्स्ट है वाहिनी विहीन ग्रंथि के स्रावण को क्या कहते हैं? तो हार्मोन कहते हैं। ठीक है, अंतःस्रावी ग्रंथि है, वाहिनी विहीन क्या करती है? हार्मोन स्रावित करती है। बाह्य स्रावी ग्रंथि एंजाइम स्रावित करती है। मिश्रित ग्रंथियां हार्मोन और एंजाइम दोनों स्रावित करती है। तो मिश्रित ग्रंथि में आपका एक अग्नाशय आ जाएगा, पैंक्रियाज। नेक्स्ट है दोस्तों, निम्न में से कौन अंतःस्रावी ग्रंथि है? एड्रिनल, थायराइड, पिट्यूटरी, यकृत। तो यहाँ पे क्या पूछा है, निम्न में से कौन अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं है दोस्तों, नहीं है पूछा है, तो आपका यहाँ यकृत हो जाएगा। यकृत बाह्य स्रावी ग्रंथि है, जो कि एड्रिनल, थायराइड, पिट्यूटरी ये क्या है, अंतःस्रावी ग्रंथि है। नेक्स्ट है, अंतःस्रावी ग्रंथि को किस नाम से जाना जाता है? तो वाहिनी विहीन ग्रंथि यानी कि नलिका विहीन ग्रंथि के नाम से जाना जाता है। इंग्लिश में इसको endocrine gland कहते हैं। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन एक ग्रंथि नहीं है? थायराइड ग्रंथि, यकृत ग्रंथि, अग्नाशय ग्रंथि, जठर। जठर एक ग्रंथि नहीं है। नेक्स्ट है, हमारे शरीर की सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथि कौन सा है? तो प्रमुख ग्रंथि दोस्तों मास्टर ग्लैंड कहा जाता है पिट्यूटरी ग्लैंड ग्रंथि को, क्योंकि यह अन्य सभी अंतःस्रावी ग्रंथियों को नियंत्रण करता है। नेक्स्ट है, थायराइड ग्रंथि से थायरॉक्सिन स्रावित करने के लिए उत्तेजित करने वाला अंतःस्रावी हार्मोन कौन सा है? तो यह आपका है टीएसएच यानी कि thyroid stimulating hormone. Thyroid stimulating hormone, इसको थायरोट्रोपिन हार्मोन भी कहा जाता है। यह थायराइड ग्रंथि से थायरॉक्सिन हार्मोन स्रावित करने के लिए उत्तेजित करने वाला PiyushGranthi से निकलने वाला हार्मोन है। नेक्स्ट है, हमारे आंसुओं में कौन सा एंजाइम होता है जिससे जीवाणु मर जाते हैं? तो हमारे आंसुओं में लाइसोजाइम एंजाइम होता है जिससे जीवाणु क्या करते हैं, मर जाते हैं। नेक्स्ट है, ऑक्सीटोसिन हार्मोन किस ग्रंथि से स्रावित होता है? तो यह ऑक्सीटोसिन हार्मोन जो होता है वह PiyushGranthi से स्रावित होता है। नेक्स्ट है, हमारे शरीर में सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी होती है दोस्तों? तो यह PiyushGranthi होती है सबसे छोटी ग्रंथि। और सबसे बड़ी ग्रंथि कौन होती है? तो यकृत होती है। सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन होती है? तो थायराइड होती है। सबसे बड़ी ग्रंथि पूछेगा तो यकृत, सबसे बड़ी अंतःस्रावी तो थायराइड, सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथि तो अग्नाशय, सबसे छोटी ग्रंथि तो PiyushGranthi, ये आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, बहुधा पिट्यूटरी ग्रंथि को अंतःस्रावी ऑर्केस्ट्रा का नेता कहा जाता है। क्यों? क्योंकि यह अन्य सभी अंतःस्रावी ग्रंथियों की क्रिया का नियंत्रण करती है। नेक्स्ट है दोस्तों, एस्ट्रोजन किससे स्रावित होता है? तो एस्ट्रोजन यह मादा सेक्स हार्मोन है, यह अंडाशय यानी ओवरीज से स्रावित होता है। नेक्स्ट लैंगरहैंस के द्वीप द्वीप इंसुलिन का स्राव करते हैं, यह स्थित होते हैं। तो ये लैंगरहैंस के द्वीप कहाँ पे स्थित होते हैं? अग्नाशय यानी पैंक्रियाज में, जिसमें alpha cell, beta cell, delta cell, F cell होता है। अल्फा सेल से ग्लूकोगैन स्रावित होता है जो ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में कन्वर्ट करता है और बीटा सेल से इंसुलिन स्रावित होता है जो ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करता है। नेक्स्ट है वृद्धि हार्मोन्स यानी ग्रोथ हार्मोन्स का स्रावण किससे होता है? तो दोस्तों सोमेटोट्रॉपिक हार्मोन जिसे वृद्धि हार्मोन्स कहा जाता है, ग्रोथ हार्मोन्स कहा जाता है, इसका स्रावण पिट्यूटरी ग्लैंड यानी PiyushGranthi से होता है। नेक्स्ट है मधुमेह रोग के मूत्र में होता है, क्या होता है? मूत्र में शर्करा यानी शुगर की मात्रा ज़्यादा हो जाती है। जब हमारे शरीर में इंसुलिन की कमी हो जाती है, जबकि इंसुलिन का काम क्या होता है कि यह ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में परिवर्तित करता है, तो इंसुलिन की जब कमी हो जाती है तो ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में परिवर्तित कर ही नहीं पाता है और ग्लूकोज की मात्रा ज़्यादा रक्त में हो जाती है और वो मूत्र में शुगर यानी शर्करा निकलने लगता है, उसी को मधुमेह यानी डायबिटीज बोलते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों गोनाडोट्रोपिक हार्मोन का स्रावण कहाँ होता है? तो दोस्तों गोनाडोट्रोपिक हार्मोन का स्रावण जो है PiyushGranthi के पश्च पाली यानी कि एडिनोहाइपोफाइसिस से होता है। इसको वेसोप्रेसिन हार्मोन भी बोला जाता है, ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है हार्मोन जो यकृत में काम करता है तथा ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में परिवर्तित करता है, वह कहाँ से निकलता है? तो वह पैंक्रियाज यानी अग्नाशय से निकलता है। तो यहाँ पे किसकी बात कर रहा है? वह ग्लूकोज के ग्लाइकोजन में परिवर्तित करता है तो वह इंसुलिन है। नेक्स्ट है दोस्तों रुधिर द्रव यानी कि ब्लड प्रेशर तथा हृदय स्पंदन यानी हार्ट बीट किस हार्मोन द्वारा बढ़ जाते हैं? तो दोस्तों यह एड्रेनालिन हार्मोन द्वारा बढ़ जाते हैं, क्योंकि अचानक संकटकालीन स्थितियों के लिए यह सहयोग करता है। नेक्स्ट है दोस्तों पिट्यूटरी ग्रंथि कहाँ स्थित होती है? तो यह आपका पिट्यूटरी ग्रंथि स्थित होती है मस्तिष्क में। नेक्स्ट है दोस्तों शरीर में तालमेल स्थापित करने वाले तंत्र होते हैं, तो यह हमारा नर्वस और endocrinesystem होता है, यानी कि तंत्रिकीय और अंतःस्रावी सिस्टम जो होता है वह हमारे शरीर में तालमेल स्थापित करने वाले तंत्र हैं। नेक्स्ट है हार्मोन होता है, क्या होता है? यह रासायनिक संदेशवाहक यानी कि केमिकल मैसेंजर होता है। नेक्स्ट है दोस्तों थायराइड ग्रंथि निम्न कार्टेड की किस रचना के समरूप होती है? तो यह थायराइड ग्रंथि निम्न कॉर्टेक्स जो होता है वह एंडोस्टाइडल के रचना के समरूप होता है। नेक्स्ट है निम्न में अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? तिल्ली, पिट्यूटरी, ब्रूनर ग्रंथि, यकृत। तो कौन सी है दोस्तों? पिट्यूटरी ग्रंथि जो है अंतःस्रावी ग्रंथि है।
नेक्स्ट है, मनुष्य में आयोडीन की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? तो गोइटर यानी घेंघा रोग हो जाता है। नेक्स्ट है, शरीर की कोशिकाओं में आधारी उपापचय दर यानी कि बेसल मेटाबॉलिक रेट का संचालन कौन करता है? तो उपापचय क्रियाओं का संचालन करता है सभी प्रकार के थायराइड ग्रंथि। कौन करता है? थायराइड ग्रंथि। नेक्स्ट है, एंड्रोजन किससे प्रभाव स्रावित होता है? तो दोस्तों एंड्रोजन और टेस्टोस्टेरोन ये पुरुष सेक्स हार्मोन है, जबकि एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन मादा सेक्स हार्मोन्स है। तो एंड्रोजन किससे स्रावित होता है? वृषण से यानी टेस्टिस से। नेक्स्ट है दोस्तों, मादा जनन हार्मोन होता है प्रोजेस्टेरोन, एस्ट्रोजन, एस्ट्रेडियोल, ये सभी, ठीक है, तो ये सभी होते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, बेसोप्रेसिन किससे संबंधित होता है? तो दोस्तों बेसोप्रेसिन जिसको एंटीडायूरेटिक हार्मोन भी कहा जाता है, यह मूत्र की तनुता से संबंधित होता है। नेक्स्ट है, थायरॉक्सिन हार्मोन किससे, किसने पृथक किया था? तो थायरॉक्सिन हार्मोन को पृथक किया था केंडाल ने। नेक्स्ट है, एड्रेनालिन हार्मोन क्या करता है? तो यह रुधिर दाब को बढ़ाता है, हृदय की धड़कन को बढ़ाता है, ये दोनों कार्य करता है। तो यहाँ पे ये दोनों कार्य करता है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, सिक्रेटिन किस क्रिया, किसकी क्रिया को प्रोत्साहित करता है? तो जो सिक्रेटिन होता है वह अग्नाशय की क्रिया को क्या करता है? प्रोत्साहित करता है। और यह जो सिक्रेटिन होता है सबसे पहले खोजा गया हार्मोन्स है। नेक्स्ट है, शरीर में मास्टर ग्रंथि किसे कहा जाता है? मास्टर ग्रंथि कहा जाता है आपका पिट्यूटरी ग्लैंड यानी PiyushGranthi को। नेक्स्ट है, निम्न में कौन हार्मोन स्रावित नहीं करता? वृषण, तिल्ली, आंत्र, अमाशय। कौन इसमें हार्मोन स्रावित नहीं करता है दोस्तों? तो स्प्लीन यानी कि प्लीहा जो होता है वो हार्मोन्स स्रावित नहीं करता है। नेक्स्ट है, मधुमेह का रोगी अधिक जल पीता है क्योंकि इससे रुधिर से निम्न पदार्थ अधिक मात्रा में निकलता है। तो कौन सा पदार्थ निकलता है आप समझ गए होंगे, शर्करा, ठीक है। नेक्स्ट है, पिट्यूटरी हार्मोन के कम स्रावण से कौन सा रोग हो जाता है दोस्तों? तो इसके कम स्रावण से कई सारे रोग हो जाते हैं, जैसे कि बौनापन, डिवार्फिज्म एंड बच्चों में एंड वयस्कों में पिट्यूटरी मिक्सिडिमा, ये तो ग्रोथ हार्मोन्स के कम स्राव से होता है। एंड पिट्यूटरी हार्मोन्स के कम स्राव से यहाँ पे हो जाएगा डायबिटीज इंसिपिडस यानी कि उदक मेह रोग हो जाता है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आई होप कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए और बेहतरीन तैयारी के लिए मेरे चैनल पे डेली बेसिस पे जुड़े रहिए। सभी क्वेश्चंस और सभी वीडियोज आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग हैं। तो दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।